तो माइक्रोसॉफ्ट विंडोज अब ऐड दिखाने की प्लानिंग कर रही है अपने फाइल एक्सप्लोरर में भी। अब ये कोई नई चीज नहीं है जब विंडोज ने ऐड दिखाए हो। विंडोज बहुत ऐड दिखाती है, कुछ लोग नोटिस करते हैं, कुछ लोग नहीं करते। जब आप अपने एज ब्राउजर को या इंटरनेट एक्सप्लोरर को पहले यूज करते थे, अभी तो एज को यूज करते हो सबसे पहले किस चीज के लिए? क्रोम डाउनलोड करने के लिए। अगर आप ऐसा करते हो तो सबसे पहले आपको ऐड आता है कि भाई आपको क्रोम डालने की जरूरत नहीं है, आपकी विंडोज में ऑलरेडी एज ब्राउजर है जो कि बहुत बढ़िया है विंडोज के लिए। ये एक तरीका एडवर्टीज एडवर्टीजमेंट का, क्योंकि अब माइक्रोसॉफ्ट भी जानता है कि सबसे पहला काम लोग यही करते हैं कि हमारे ब्राउजर का इस्तेमाल करते हैं सिर्फ क्रोम डालने के लिए, उसके बाद एज का इस्तेमाल कर, नहीं करते। जबकि मैं आपको बता दूं एज ब्राउजर बहुत अच्छा है और ये आपके लैपटॉप की बैटरी भी बचाएगा अगर आप लैपटॉप इस्तेमाल करते हैं, फास्ट ब्राउजिंग एक्सपीरियंस देता है और सेफ भी है, सिक्योर भी है। सो ऐसा नहीं है बहुत खराब है, बट मार्केट में फिर भी अच्छा परफॉर्म नहीं कर पाता, thanks to old image of Internet Explorer and जो वो सपोर्ट नहीं करता था फ्लैश कंटेंट को, उसकी वजह से अभी भी वो शायद इमेज चलती हुई आ रही है, बट सेफ है वो। तो बात करते हैं ऐड कहाँ नजर आते हैं। देखो भाई, अब आपको स्टार्ट जब आप ऑल प्रोग्राम्स करते हो तो वहां पर आपको कैंडी क्रश और वो तरह तरह की एप्लीकेशंस के टाइल्स नजर आते हैं। हालांकि वो इंस्टॉल नहीं होती, बट उनके आप क्लिक करोगे तो वो इंस्टॉल होती है, दैट मीन्स ऐड वगैरह आते हैं। आपको ये भी पता है कि अभी क्लिप चैम्प करके एक वीडियो एडिटर है, उसका ऐड बाय डिफॉल्ट आपके ऑप्शन उसमें आता है, राइट क्लिक करेंगे तो आपको क्लिप चैम्प करके एक वीडियो एडिटर का ऐड आता है विंडोज़ 11 में। अब मैं आपको बता दूं कि ये फ्री है वैसे तो सॉफ्टवेयर, सिर्फ 480p तक ही आप एक्सपोर्ट कर सकते हो वीडियोस, एडिट करके, नॉर्मल काटना छाटना क्रॉप करना, वीडियोस कलर वगैरह इंक्रीज करना, नॉर्मल जो वीडियो एडिटिंग होती है वो आप उससे कर सकते हो। लेकिन अगर आप एच डी वीडियोज एडिट करो तो आपको महीने के शायद एक सौ पचहत्तर डॉलर देने पड़ेंगे, दैट मीन्स वो बहुत महंगा है। तो माइक्रोसॉफ्ट विंडोज़ एक ऐसे सॉफ्टवेयर को प्रमोट कर रहा है जो कि बहुत महंगा है, जो सिर्फ बेसिक एडिटिंग करता है और बहुत महंगा है। अब फाइल एक्सप्लोरर में भी माइक्रोसॉफ्ट एडिटर और ऑफिस 365 के एड्स वगैरह देखने को मिले हैं। मैं आपको बता दूं ये कोई नया वो नहीं है, उससे पहले भी फाइल एक्सप्लोरर में वन ड्राइव नाम के जो उनका सर्विस है, जो ड्राइव आप क्लाउड स्टोरेज है, उसके भी ऐड देखने को मिले थे 2017 में एक स्पेसिफिक बिल्ड में। सो, अब ये सवाल उठता है कि माइक्रोसॉफ्ट विंडोज में, माइक्रोसॉफ्ट कंपनी विंडोज अपने प्रोडक्ट में क्यों ऐसे ऐड दिखा रही है? हम जानते हैं कि विंडोज अब लगभग फ्री है, मतलब लोग फ्री भी इस्तेमाल करते हैं और बहुत सारे लोग विंडोज को क्रैक भी करते हैं। इससे माइक्रोसॉफ्ट कमाएगा कैसे, राइट? कुछ तो मार्जिन जा रही है, कुछ तो पैसा जा ही रहा है ना। अगर सभी लोग विंडोज पैसे देके खरीदें सो बहुत ज्यादा विंडोज रेवेन्यू जनरेट करेगी, बहुत पैसा जनरेट करेगी। अब ये लोग इसीलिए ऐसा कर रहे हैं कि ये तरीका ढूंढ रहे हैं ज्यादा से ज्यादा पैसा कमाने का। जब आप वहाँ ऐड क्लिक करोगे तो उनके नेक्स्ट प्रोडक्ट पे जाओगे, आप खरीदोगे। इंडिया में ज़्यादातर लोग ऐसे सॉफ्टवेयर महंगे में नहीं खरीदते नॉर्मली। अब अब चीज़ें इंप्रूव हो रही है, लोग खरीदते हैं, समझते हैं डिजिटल कंटेंट भी मैटर करता है, नॉलेज होती है, उसकी यूटिलिटीज़ होती है। बट अमेरिका वगैरह जैसे देशों में ये बहुत सारे ज़्यादा खरीदे खरीदे जाते हैं सब्सक्रिप्शन बेसिस पर। प्रोग्राम्स को, एडोबे के, उन सबको इस्तेमाल किया जाता है, क्योंकि लोगों को ये रहता है कि भाई अगर वो पायरेटेड चीज़ें खरीदते हैं तो उसमें मेलवेयर का रिस्क आता है। अगर कोई इंसान किसी फाइनेंशियल इंस्टीट्यूट में काम करता है तो वो चाहे बेशक वो क्रैक्ड एप्लीकेशन इस्तेमाल कर सकता है, बट वो फिर भी पेड यूज़ करता है क्योंकि वो बहुत बड़ी कंपनी में काम कर रहा है, उसका डेटा बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो ये लोग वहाँ से सेल्स जनरेट करते हैं। अब माइक्रोसॉफ्ट विंडोज़ का रेवेन्यू अगर कम हो रहा है तो वो ये एक तरीका है रेवेन्यू को बढ़ाने का। सो कोई भी कंपनी प्रॉफिट चाहती है, इसीलिए ये एडवर्टाइजमेंट दिखा रही है। देखने में यह भी आया है कि माइक्रोसॉफ्ट विंडोज़ के कुछ बिल्ड इनबॉक्स नाम के एक ब्लोटवेयर को भी इंक्लूड कर रहे हैं। इसे क्लिक करते ही आप अपने इनबॉक्स पे या वो ईमेल इनबॉक्स पे या कहीं पे चले जाते हो या लिंक खुलता है, I have no idea, but ऐसे ब्लोटवेयर भी अब देखने को मिल रहे हैं। इससे ये साफ है कि विंडोज़ अब ज़्यादा से ज़्यादा पैसा कमाने में अपना दिमाग लगा रही है और ऐसा हो सकता है कि आपको और भी माइक्रोसॉफ्ट के अलावा भी बहुत सारे प्रोडक्ट्स के ऐड अपनी विंडोज़ में देखने को मिले। अगर ऐसा रहा तो वो दिन दूर नहीं है जब लोग विंडोज़ इस्तेमाल करना कम कर देंगे और लिनक्स का कोई ऐसा डिस्ट्रीब्यूशन बन जाएगा जो शायद विंडोज़ को टक्कर दे सके। हालांकि अभी भी लिनक्स नॉर्मल यूज़र इस्तेमाल नहीं करते, बट ऐसा ज़रूरी नहीं है कि आगे भी नहीं करेंगे। सो, ये जो भी अपडेट है मैंने आपको बता दिया कि माइक्रोसॉफ्ट विंडोज़ अब एड्स अपने file explorer, that means native file explorer, C drive, D drive, इन पर एड्स दिखा रहा है। तो ये बात है। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो इसे लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। साइबर सिक्योरिटी और इथिकल HACKING में इंटरेस्ट है तो डिस्क्रिप्शन चेक करें। टू नाइंटी नाइन रुपीज़ के तीन इथिकल HACKING कोर्सेज है जो आसान भाषा में आपको इथिकल HACKING सिखा देंगे। मैं मिलता हूं आपसे अगली वीडियो में। Thank you so much and good bye.